नमस्कारे हमें, सभी का सवागत है चैनल में इस वीडियो में मैं ईशाहट ड्योगा प्रोग्राम्स के बारे में आपको बताऊँ गा और कुछ प्रोग्राम्स जो मैंने करे हैं, कुछ प्रेक्टिसेज जो मैं डेली बेसिस पर करता हूँ अपने experience भी यहाँ पर share करूँगा आपको कौन से programs attend करने चाहिए आपको कौन से practices सीखनी चाहिए उसके बारे में भी यहाँ पर जाने करी दूँगा और कुछ भी चीजे मैं आपको हट योगा के बारे में बताने वाला हूँ और काफी सारे जो हमारे दिमाग में concept बने वेते हैं कि हट योगा केवल नागा बाबा नागा सदू यही लोग करते हैं और हट योगा अगर आप करोगे तो आप हट योगी बन जाओगे पहाड़ों पर जाकर आपको तपस्या करनी होगी ऐसा कुछ भी नहीं हट योगा और योग से आप आप किस तरीके से आपके शारे जो परिशानिया है वो दूर हो सकती हार एक चीज में हाँ पर cover करने वालों बट ये वीडियो कोई entertainment purpose के लिए नहीं है जो लोग सही में कुछ चीज को सीख करना चाहाँ कुछ चीज को ढूंड रहे हैं अगर वो लोग सही में कुछ चीज को सीख करना चाहते हैं उन लोगों के लिए वीडियो है और वीडियो आप लोग लाज तक देखेगा और इस बात की जिम्मेदारी में लेता हूँ कि आपको इस वीडियो के अंग तक बहुत सारे कॉंसेट्स आपके क्लियर हो जाएंगे और आपको ये क्लेरिटी रहेगी कि आपको कौन से प्रोग्राम अटेंड करने चाहिए मुझे एक डेट साल लगबग डेट साल होने वाला है हाट योगा की प्रेक्टिसेज करते वे अंग मर्दना और योगासना इसको लगबग लगबग नौ-दस महिने हो गए है उसके बाद से जो मेरे में मतला हुआ है उसकी बेसिस पर ही मैं यहाँ पर व्यूडियो बना रहा हूँ ये इशा हजाट योगा प्रोग्राम में जनरली पांच प्रोग्राम सिखाये जाते हैं लेकिन इससे पहले मैं आपको यह बता ना चाहता हूँ कि हठ योगा है analyse कि हाट योगा कुछ योगी होते है वो सीखते है वो करते है और अपनी टांग यहां डाल देंगे हाथ पैर मोड देंगे ये हट योगा है बिल्कुल नहीं ऐसी चीजें होती होंगी जो थोड़े higher level of आसन होते होंगे वहाँ पर ये किया जाता होगा बट हट योगा का मतलब है हाँ का मतलब सूरिया और ठागा मतलब चंद्र शरीर के अंदर सूरिया और चंद्रमा इन दोनों की जो एनरजीज हैं इनको बैलेंस करने के लिए बैलेंस करना ही हट योगा का परफस है और साथ हट योगा का परफस ये है कि आपके जो शरीर है उसको इस तरीके से इस तरीके से ढाले कि अगर आप बैटे हैं तो आपके लिए कोई भी परिशानी खड़ी रही करें अगर आप बैटे हो तो आप बैटे रहों दो गणटे तीन गणटे आप चल रहे हो तो आप चलते हों आपके शरीर आपके लिए बाधा ना sponsored आपका शरीर और साती सात माइंड आपके सामने बाधाना बने ये हट यूगा का गोल मुझे से लगता है कि हट यूगा का गोल ये है कि आपका शरीर और आपका माइंड जो भी आप काम करना चाहते हो उसमें बाधाना बने आप जो काम करना चाहते हो उसमें आपका शरीर बा जो भी जन्रली हम योग सीखते हैं, योगा का बेसिक परपस यह है कि जो पंच तत्व है या पंच भूत है जिन से हमारा शरील बना है, इनको शुद्ध करना, इसको बोला जाता है भूत शुद्धी, तो सद्धगुरु ऐसा बताते है कि जो भी योगी फ्रेक्टिसे हम करते हैं या फिर जो भी मेडिटेशन टेक्नीक्स इस दुनिया में अविलेबल है, वो सारी सारी मेडिटेशन टेक्नीक, जो एलिमेंट्स हैं हमारे, उनको क्लीन करने के लिए, प्यूरिफाइ करने के करते हैं और अगर माइंड प्योरिफाई होगा तो बॉड़ी अपने प्योरिफाई होती है यह जो चीज है यह भूत शुद्धी के अंदर ही आती है अगर आप माइंड को भी देखोगे तो माइंड भी मैटर से मिलकर ही बना है पांच तत्तों के अंदर का जो मिक्शर होगा उससे मिलकर माइंड बना होगा यह नॉन फिंजिकल फां होती है तो अगर अगर आप किसी भी मेडिटेशन टेक्निक में जाएंगे तो यह योगा के अगर बात करोगे तो भूत शुद्धी हो रही है अब सद्धुरु ऐसा बताते हैं कि बेसिक प्रैक्टिस जो योगा मे सिखाए जाती है वो है बहुत शुद्धी तो सबसे पहली प्रैक्टिस जो हर कोई व्यक्ति हर कोई व्यक्ति सीख सकता है इसमें कुछ आपको अलग करने की जुरूरत नहीं है आपके पास एक हटी होगी किट होगी और इसमें पांच से साथ मिनिट लगते हैं जो व्यक्ति गर्दन और बोडर नहीं सकते हैं हाथ बेंड नहीं कर सकते हैं हर एक इनसान ये चीज़ कर सकता है क्योंकि उसमें आपको कुछ प्रॉसेस करना होता है बहुत चोटा प्रॉसेस होता है और इसके बारे मैं कभी डिटेल वीडियो वालाऊंगा पांचो तत्वा के लिए बोड़ हें होता है और सदुल को क्लेनिंग उसमेश में वड़ा आध्य होता है अब गन्दा नहीं हो सकता ऐसा समय सदमीं है और स्ब्रॉसेस को रहा है o मेरे experience पर बेस बोल रहा हूँ, वो कभी गलत नहीं हो सकता, इसके बाद अगर भूत शुद्धी के बाद, आप और practices देखेंगे, तो और practices सिखाई जाती है, जैसे अंग मर्दना, सूर्य क्रिया, योग आसनाज, और भस्तरिका क्रिया, ये चार चीजे हैं, जो सूर्य की energy है, सन है, सन element है, उसको activate कर रहे है, सद्द्गुरु ऐसा बताते है कि, दुनिया पूरी अर्थ के अंदर, जो भी life हो रही है, उसको चलने के लिए solar energy की जरुवत है, तो आप अपने शरीर में solar energy को ही activate कर रहे है, अगर आपके शरीर में solar energy activate हो गई तो आप दिम भर active रहेंगे और साथ ही साथ ऐसा गवताया जाता है कि जो सूर्य क्रिया है वो शरीर के अंदर समत प्राण को बढ़ाता है समत प्राण को activate करता है इसके वजह से आपके शरीर में होने वाली जो रोग है वो दूर होते हैं जै से उनके अस्तमा की problem खतम हो गई बिल्कुल खतम हो गई जादू की तरह गायब हो गया और अब वो 20 मिनिट में अंग मर्दरा की practice खतम कर देती है तो सूर्य क्रिया इस level तक आपको लेकर जा सकते है इसके बाद सद्गुरू और बताते हैं कि सूर्य क्रिया के साथ सूर्य क सूर्य क्रिया आपको meditative भी बनाता है और ऐसा भी बताया जाता है कि सूर्य क्रिया करने से आपकी जो body है वो आपके लिए हर्डल नहीं बनने वाली है वैसे तो हटी होगा कि जितनी भी practices है वो आपकी body को इस तरीके से बना देंगी कि आपका शरीर आपका mind आपके लिए ब होते हैं और वो steps को आपको सांस के साथ maintain करके चलना होता है तो जब आप सांस और body को एक साथ लेकर आते तो ये खा जाता है संद्गुरू बताते है कि इसकी होजे से आपका जो concentration या focus है वो बढ़ता है और सूर्य क्रिया से आपकी जो body है वो सं के साथ सं के साथ सिंक्रो सि ये बताया जाता है कि जो लोग सूर्य क्रिया कर रहे हैं वो सुबह ब्रह्म भूरत में अपने आप उनकी नीद खुलने लगती है और जो sleep quota है वो decrease हो जाता है sleep quota decrease हो जाता है अगर आप 7-8 घंटे सुरेंगे तो 4-5 घंटे आपका sleep quota पहुच जाएगा और एक सूर्य क्रिय कि जो cycle होती है उसे करने में 20 मिनट लगते है और वो आपके उपर depend करता है कि आप कितनी cycle करना चाहते है 3-6-9-12 आपके time depend करता है कि आपके पास कितना time है पर ये बताया जाता है कि सूर्य क्रिया करने से 2 चीज़े maintain होती है अगर आप general level पर देखोगे एक आपकी आपकी body म बहुत जवर्दस्त maintain रहेंगे और मेरे सुनने में ये भी आये कुछ लोग जो practice करते हों बताते है कि हमारे अंदर का confidence level सूर्य क्रिया करने के बाद काफी अच्छा rise हुआ है इसके बाद अंग मरदना की अगर हम बात करें दूसरी practice जो है वो है अंग मरदना जरूरी नहीं है कि आप इसी सीरीज में से सीखें मैं आपको बता रहूं कि ये जितनी भी practices है ये basic level के practices है और इनको आप initial basic level जिसने आस तक कभी योगा नहीं किया ये उन लोगों के लिए ही है अंग मरदना की बात अगर करें सद्गरू बताते हैं कि अंग मरदना आज से कुछ साल पहले इसको सिखाया जाता था उसके अलब अंग मरदना किसी और को नहीं सिखाया जाता है ये हमारा स्वाग्या है कि हमें अंग मरदना सीखनों को मिल रहा है और अंग मरदना की अगर बात करें अंग मरदना का मतलब होता है कि अंगों को मारना आपके अंगों को मार देने का मतल करता हूँ अंग मर्दना से क्या-क्या फाइदे हुए रिफ्लेक्स आपकी जो फ्लेक्सिविलिटी है वो बहुत जबरदस इंक्रीज होगी साथ ही साथ आपकी जो रिफ्लेक्स हैं वो इतने तेज हो जाएंगे कि आपने सोचा नहीं होगा रिफ्लेक्सिव बहुत जबरदस तरीके से बहुत जबरदस तरीके से बढ़ेंगे आपकी रिफ्लेक्सिव बहुत फास्ट होगे इसके लावा आपकी बॉडी के अंदर स्ट्रेंथ डवलप होगी स्ट्रेंथ हर तरीके की एक strength के अगर हम बात करें, physical strength बढ़ेगी, आपकी body में अगर कभी चोट लगती है, तो वो चोट बहुत, जो healing है आपकी body में, healing का जो rate है वो बढ़ेगा, इसके साथ साथ, आपकी जो body है, वो एक और तरीके से strong होगी, जो है, immunity strong होगी आपकी body में, immune system जो है, बहुत जबरदस होगा, इसके अलावा एक चीज़ और, आपको जो digestive system है, वो बहुत बढ़िया होने वाला है, आपकी हड़िया, सारी की सारी चीज़े, बहुत मजबूत होने वाली है, और एक और aspect अगर मैं इसकी बात करूँ, तो अंग मर्दा ना करते हो, मैंने ये feel किया है, कि हमारी body के अंदर resistance है, अगर मालोगी कभी आपको कभी गुस्सा आया और वो गुस्सा आप बाहर नहीं निकाल पाए, तो वो गुस्सा आपके शरीर के अंदर store हो जाता है, जिसकी वज़े से शरीर में गरंथियां बन जाती है, तो जब आप अंग मर्दा ना करते हो, तो जो पुरान पुरानी गरंथियां आपके शरीर में बने हुए है, या आपके energy सिस्टम में बनी हुई है, वो सारी की सारी गरंथियां खुलने लग जाती है, मैंने ये फील किया है, और मेरे हट योगा टीचर नि मुझे ऐसा बताया था कि अगर आप 6 महीने तक लगातार हट योगा की, लगातार अंग बर्दना की practice करोगे तो आपको गुसा आना बंद हो जाएगा, आप गुसा होना भी चाओगे पर गुसा हो नहीं पाओगे, उन्होंने 6 महेने कहा होगा लेकिन उन्होंने अपने हिसाब से बतायोगा, मुझे काफी टाइम होगा है अंग बर्दना करते वे अंग बर्दना की वेसे आपको गुसा आना बहुत कम हो जाएगा, यह मेरा personal experience है, बहुत rare cases होंगे जहाँ पर आप गुसा करेंगे, कई बार तो ऐसा होगा कि आप गुसा करना चाहोगे पर गुसा नहीं होगे, यह मेरा personal experience है, personal experience है इसके अलावा अंग बर्दना से मेरा हीलिंग आपकी बोड़ी में बढ़ने वाली है और बोड़ी आपके लिए कभी भी हर्डल नहीं बनेगी कभी भी आपके लिए आपकी बोड़ी हर्डल नहीं बनने वाली है अगर आपको भूल दिया कि दो गंटे बैठना है तो आप बैठे रहोगे कोई भी मरेशानी नहीं होने वाली है इसके बाद एक और प्रैक्टिस जो मैंने सीखी है जिसका नाम है योगास नाज अंग मरदना और सूर्यक क्रिया मुझे ऐसा लगता है कि जो स्टुडेंट है या जो जो लोग एथलीट एथलीट बनना चाहते है उन लोगों के लिए ये बहुत जबदस टूल्स है ये दोनों टूल्स बहुत ही ज़ादा जबदस टूल है मैं क्रिकिट खेलता हूँ और जब से मैंने अंग मरदना करना स्टर्ट किया है तो मैं क्रिकिट खेल के आता हूँ जैसे सुबह खेलने के 10-11 बजे और शाम को 3-4 बजे खेल के वापस आए उसके बाद भी मैं आके अंग मरदना करता हूँ मुझे थकान महसूस नहीं होती है तो अंग मरदना आपको इस लेवल तक लेकर जा सकता है मेरे हड्योग अडिचर ने हमें यही बताया था कि अगर आपको आपकी बॉड़ी एक अलग लेवल पर होगी और अंग मरदने की वजे से आपको जो आनद का लेवल है आपके शरीर में एक्स्टेसी है या फिर ब्लिस है यह आपकी बॉड़ी में मिंटेंड रहने वाला है रहेगा ही रहेगा वैसे हट यह की आप कोई भी प्रेक्टिस सीख लो कोई भी सूर्य क्रिया अगमरदना योगासनाज यह सारी की सारी प्रेक्टिसेज आपकी बॉड़ी में एक लेवल एक्स्टेसी का मिंटेंड करके रहने वाला है ब्लिस का आपके शरीर में एक लेवल मिंटेंड रहने वाला है इसके अलावा योगासनाज के अगर बात करें योगासनाज सद्गुर्या साब बताते हैं कि जो क्रियेशन है वो कुछ जयमेट्री से होकर गुजरी है जैसा एकर आप आप जुनिया वे जो क्रियेशन है उसमें देखोगे तो पर्टिकलर ज़मेट्री है बहुत सारी चीज़ होत 피 had उसी जहमेट्री को हम अपनी बाडी के दिरू अचीव करना जाते है इसको योगासनाज बोला जाता है तो जो योगासनाज हमें यहाँ पर सिखाया जाते है स्टार्टिंग वो बेसिक योगासनाज है और योगासनाज मेरे हट योगा टीचे नहीं बहता है योगासनाज आर्दी कोर ओफ हटा योगा कोर ओफ हट योगा यानि सारी प्रैक्टिसेज एक तरफ और योग आसनाज एक तरफ मतलब योग आसनाज ही आपको ultimate तक ले कर जाएगा ऐसा इसका मतलब है कि core of hearty yoga जब मैंने यह बात सुनी थी तो उसके बाद मैंने मेरे hearty yoga टी चलने बज़े योग आसनाज करने को बोला था योग आसनाज उनके लिए है और योग आसनाज से जो आपके शरीर में आनद का लेवल होगा वो unmatchable है बहुत ही जवड़स्ट बहुत ही ज़्यादा जवड़स्ट योग आसनाज के उपर मेरी एक पूरी वीडियो में ने बनाई हूए या उसका link भी में description में दे दूँगा इसके साथ-साथ योग असनास थे आपकी body जो है वो आपकी body की जो geometry है वो perfectly perfect alignment में आएगी creation के या higher level का जो cosmic geometry है उसके साथ आपकी body alignment में आएगी मैं अगर अपनी बात करूँ तो मेरी जो ये shoulder है पहले ये कुछ ऐसे आगे की तरफ रहते थे थुड़े जो के टाइप के लेकिन अब जब से मैं योग असनास करता हूँ तो मुझे ये फील होता है कि मेरे जो गंदे ये अपने आप align हो रहे है और पीछे इस तरीके से कभी कभी पीछे ऐसे जाते है और मैं ये simply feel कर सकता हूँ कि मेरी body जो है वो alignment में आ रही है जब आपकी body जब आपको एक्टिविटी करते हो तो आपको समय पता चलता है कि आपकी body किस कैसे alignment में है आपकी body resistance नहीं दे रही है आपकी body बहुत अराम से move करेगी इसके साथ साथ योगासनाज meditation meditativeness में आपको आगे लेके जाएगा आपकी जो geometry है जो आपकी body है वो perfect shape में आले लेगी इसके साथ साथ योगासनाज ते मैंने देखा है कि digestive system बहुत बढ़िया हो जाता है और कोई भी अगर हट योगाई प्रैक्टिस कर रहे हो उससे cosmic geometry के साथ alignment में आ रही है आपको सोचने की जोरत नहीं मुझे सीधा बैटना है आपकी body अपने सीधे होने लेगी आपको ये सोचने नहीं है कि मुझे कंदे ऐसे करके चलने है ये अपने आप एक alignment में आने लगेंगे आपकी read candy सीधी होने लेगेगी आपकी गर्दन सीधी आपकी जो नजरे है वो सीधी होने लेगेंगी और जब आप हटी होंगी practices करते हो तो आपकी body के अंदर consciousness level बढ़ने लगता है आपको जब आप चलोगे भी तो आपको आप जब ये practices करने के बाद खुद को चलते वे देखोगे और बाकी लोगों को चलते वे देखोगे आपकी चलने अगर आप किसी के बगल से गुजर भी गए तो उसको पता नहीं चलेगा कि आप उसके बगल से गुजर चुके हो physically इसके अलावा एक और प्रैक्टिस है जिसका नाम है भस्तरिका क्रिया भस्तरिका क्रिया जो है ये कहा जाता है हट योग की सारी प्रैक्टिस एक तरफ और भस्तरिका क्रिया एक तरफ भस्तरिका क्रिया बस्री का क्रिया से होता क्या है कि ये आपका जो सांस लेने का या ओक्सिजन का कंजम्शन है वो स्वारी जो मालों कि अभी आप एक मिनिट में एक मिनिट में आप साथ बार पंदरा बार सांस लेते हो तो बस्री का क्रिया से क्या होगा कि जो आपकी breath है उसका duration बढ़ जाएगा मतलब आप पहले अगर 15 बार साहस लेते तो आप दिरे दिरे आपकी breath count जो है वो कम होते जाएगी यानि आपकी जो respiration system है उसकी capacity बढ़ रही है और capacity बढ़ने के साथ साथ अगर आपके जो breath count है वो दिरे दिरे कम होने लगे तो इस universe में होने वाली जो चीज़े है सारी की सारी चीज़े आप perceive करने लोगोगे आप perceive करने लोगोगे आप grass परने लोगोगे ये बस्तिका करिया का main advantage है और जिन लोगों ने भी बस्तिका करिया करी है वो ये बताते है कि बस्तिका करिया करने की वज़े से हमारा हमारी शामभई महमुद्रा में हमको बहुत फाइदा मिला है और जो लोग शक्ति चलने ये शून्या करते हैं इनको भी बस्तिका करिया की वज़े से बहुत फायदा हुआ है और ये बोला जाता है कि संग्रू ऐसा बताते है कि बस्त्रिका क्रिया अपने आप में एक complete प्रोसेज है या फिर अपने आप में एक process है जो आपको एक अलग level तक लेकर जा सकता है इसके लावा बस्त्रिका क्रिया के और क्या फायदे है बस्त्रिका क्रिया से आपका जो blood है वो purify होता है तो जिन लोगों को skin diseases है उनके लिए ये बहुत फायदा मंद है जिन लोगों को कान ENT problems है नाक कान और गले की problems है गले में खराश वगरा वगरा जो भी चीज़े है उनके लिए बस्त्रिका क्रिया बहुत फायदे मंद है ऐसा हट योगा टीचर्स बताते है और इसके लावा एक और क्रिया होती है जिसके कहते हम शन्मुखी क्रिया वो आँखों के लिए होती है आपकी eyes के लिए एक अलग practice सिखाते है हट योगा में उसते कई लोगों के चश्मे हट चुके है वो practice करते करते आप वो क्रिया शन्मुखी क्रिया भी सीख सकते है ये केवल और केवल जितनी भी practices है वो ईशा हट योगा teacher सिखाते है इशा हट योगा teacher के अंडर यहाँ पर सारी की सारी practices सीख दखते है सूर्या नमसकार का आपने नाम सुना होगा पर कभी सूर्या क्रिया का नाम नहीं सुना होगा इशा के अलावा मैंने कहीं और इसका नाम नहीं सुना है इसके लावा एक और चीज़ में रैप को बताया थी जिसे कहते है सूर्या शक्ती सूर्या क्रिया के साथ-साथ सूर्या शक्ती सिखाया जाता है लेकिन मुझे सूर्या शक्ती के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है मुझे इतना बता है कि एक सूर्य शक्ती की साइकल करने में दो से तीन मिलट लगते है तो छोटे बच्चों को जनरली मुझे लगता है कि सूर्य क्रिया नहीं सिखाए जाती पहले उनको सूर्य शक्ती सिखाए जाता है उसके बाद जब वो थोड़े बड़े हो जाते है 14 साल के बाद इनको सूर्य क्रिया सिखाए जाती है जितने भी हट योगा की प्रैक्टीस मैंने आपर बताई अंग मर्दना योगासनास सूर्य क्रिया और भस्त्रिका यह सब 14 साल से उपर के बच्चों सिखाए जाता है और 14 साल से जो नीचे के बच्चे है उनके लिए थोड़ी प्रैक्टीस अलग तरीके की होती है ऐसा नहीं है कि उनके लिए हट योगा नहीं है उनके लिए भी हट योगा है जो हम आसन करेंगे वो ही आसन छोटे बच्चे नहीं कर सकते तो आप हमेशा ध्यान रखे कि अगर आप योगा सीखाने जा रहे अपने बच्चे को तो जिस आदमी को योगा के बारे में पुरा लालेज हो उसके थुरूई आप योगा सीखें और सीखाएं इसके अलावा जो भूत शुद्धी में आप लोगों को बता चुका हूँ ये 5-6 प्रैक्टिसेज अब आप चूज करेंगे कि आपको कौन सी प्रैक्टिस करनी है भूत शुद्धी तो हर किसी को करना चाहिए उसमें 5-7 मिनिट लगते हैं और जब आप वो करेंगे तो उसका इफेक्ट आपको धीरे धीरे अपनी बॉड़ी में महसूस होले लगेगा वैसे तो बहुत शुद्धी बहुत सटल प्रैक्टिस है बहुत कम भी लोग ऐसे होंगे जो उसकी जो इफेक्ट है उसको महसूस कर पाते होंगे कुछ चीज़े में और आपके सामने रखोंगा कि बहुत सारे लोगी सोचते हैं कि हमको जो योगा प्रैक्टिस है वो फ्री में सिखा दी जाए तो अगर जो टीचर आपको हट्योगा सिखा रहा है उसे अगर अपना घर चलाना है तो उसको कुछ नगुछ फीस की जरूत होगी या उसने अपना घर इतना समय दिया होगा तो 5-6 महिने की जो हट योगा टीचर ट्रेनिंग होती है बहुत रिगरस बहुत ज़्यादा उनको मेहनत लगती है वहाँ पर और हर कोई हट योगा टीचर नहीं बरबाता है वो उनका प्रोफेशन हो चगा इशा के अलावों कोई और हट योगा मैंने ओपन ली देता हुआ नहीं सुना है हट योगा के बारे में ही मैंने पहली बार ही सद्गुरू से सुना था और इतनी clarity के साथ हट योगा के बारे में सुनना और उसको करना ये हट योग जो है हट योग हट योग ने जिस तरीके से मेरी बॉड़ी और माइंड को ट्रांस्वार्म किया है मैं उसके बारे में आप लोगों को मतलब मैं आपको recommend करूँगा कि आप हट योग जरूर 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 सीखे सद्गुरु कह दे हैं जब तक आपके हाथ तो बहुत सारे लोगों ने अगर Bruce Lee को सुला होगा कभी तो Bruce Lee कहते है कि be like water my friend if you put water in a cup it becomes the cup if you put water in a pot it becomes the pot this is what heart yoga will make your body लाइक आपकी body fluid की तरह हो जाएगी आपकी body पानी की तरह हो जाएगी उसको आप जैसे डालना चाहोगे आप वैसे उसको ढाल सकते हो ये मेरे experience में चीज़े आने लगी है और जो heart yoga की practices है या heart yoga के program है ये थोड़े आपको लगेंगी costly है पर जब एक महीना दो महीने आप ये practice कर लोगे न आपको लगेगा आपको पता चल जाएगा कि जो चीज़ आपको दी गई है वो अनमोल है मुझे से लगता है कि लगबग लगबग एक साल तक मुझे heart yoga practice करने के बाद मुझे से लगता है कि heart yoga पूरी humanity के लिए वरदान है और जिसके लिए हम लोगों ने कोई भी तपस्या नहीं करी है वो वरदान हमको हमारे जिस शहर में हम रहते है वहाँ पर आके कोई heart yoga teacher सिखा कर जा रहा है कोई heart yoga teacher सिखा कर जा रहा है ये वरदान है जिसके लिए हमने कोई तपस्या नहीं करी थी ये मैं एक साल की practice करने के बाद बोल रहा हूँ और जो मिरे अंदर बदला हूए है उनकी विशिस में सारी की सारी चीज़ें आपके सामने रख रहा हूँ so I hope कि आप लोग भी जल्दी से जल्दी heart yoga में उतरेंगे heart yoga की वज़े से मेरी शाम भावियो मामुदरा enhance हुई है और battery की capacity enhance हुई है आप कोई भी practice अगर करना चाहते हो अपनी जिन्दी के वे वो कुछ भी चीज़ अगर करना चाहते हूँ तो heart yoga आपके लिए बहुत जबर्दा stool हो सकता है सूरिया क्रिया और अंग बर्दिना ये तो बहुत ही जबर्दा stool है बहुत बहुत जबर्दा stool है अंग बर्दला और जो योगासनाज है पहले basic level पर सिखाये जाता है उसके बाद ये advanced level भी सिखाये जाते है वो depend करता है कि आप जब सीख लेंगे उसके बाद आपके heart yoga teacher जब आपको recommend करेंगे तो आप higher level of अंग बर्दला और योगासनाज के लिए भी जा सकते है so I hope मेरे की मेरी बाते आप तक पहुचे होंगी और जल्दी से जल्दी हर कोई जो ये वीडियो देख रहा है वो पका पका heart yoga सीखे सूर्य क्रिया से कमर का दर्द गर्दन का दर्द ये सारे की सारे चीज़े जादू की तरह गायब हो जाएंगी अंग मर्दना से आपके शरीर में काफी सारी चीज़े हाथों में दर्द होता हो गए सारी की सारी चीज़े जादू की तरह गायब हो जाएंगी healing power आपकी body में बढ़ने वाली है digestive system आपका बहुत जबर्दस होने वाला है immunity आपकी बहुत जबर्दस हो जाएगी heart yoga करने के बाद so please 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 heart yoga सीखे heart yoga की practices सीखे authentic ईशा heart yoga teachers से ही सीखे यूँकि बाकी जगे है आप जाकर भी देख सकते है वो आपके उपर depend करता है बट मैं आप लोगों के यह recommend करूँगा ईशा heart yoga teacher के द्वारा ही yogic practices सीखे हाँ एक practice और करवाई जाती जिसे कहते है जलनेती जलनेती भी करवाई जाती है तो आप उसको भी सीख सकते है और ये लगबग लगबग अब इंडिया के हर शहर में होने लगा होगा या फिर हर इस्टेट में तो ये सारी के सारी practices heart yoga teacher आकर सिखाते है किसी और city से आकर भी सिखाते है क्योंकि जैसे धहरदून में अब तो एक heart yoga teacher आ चुकी है बट इस्ते पहले धहरदून में फेस्बुक पर ऐसे pages follow कीजिए जो heart yoga heart yoga से related जो pages है उनको follow करें और आप मुझे भी follow कर सकते है instagram पर और बाकी लोगों तक भी videos पहुचा है instagram id मैं description में भी देदूँगा और यहाँ पर भी आपको बता देता हूँ गौरव और subscribe करना ना बोले हो और अगर किसी और topic Indian culture spirituality के उपर अगर कोई topic पर आप वीडियो चाते हैं तो नीचे comment section में comment कर दीजेगा I will try to make a video on those topics मिलते अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कारम अन्यावाल